तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक ऐप के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं एक हिडन सेटिंग के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि आपको आपके samsung की सेटिंग्स के अंदर मिलती है। उस सेटिंग का नाम है modes and routines. दोस्तों इस ऐप के अंदर या इस सेटिंग के अंदर एक नया अपडेट आया, नए अपडेट से क्या नए चेंजेस किए गए हैं और कहाँ ये मिलता है, सारी डिटेल मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक ऐप की अपडेट के बारे में या एक सेटिंग की अपडेट के बारे में, जो कि आपको मिलती है। सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको ये ऑप्शन मिलता है modes and routines करके। तो इसके अंदर आप रूटीन्स को सेट आउट कर सकते हैं और बहुत सारे फीचर्स को उसमें एड ऑन कर सकते हैं। अब इसी के अंदर अपडेट आया तो अपडेट करने के लिए आप तो चाहे यहाँ सेटिंग्स में जाके भी जा सकते हैं। एंड सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर अबाउट modes and routines में, तो आप देखेंगे आपको एक नया अपडेट यहाँ पर आपको मिल रहा होगा। तो आपको करना क्या है, तो आपको करना क्या है, यहाँ जाना है सेटिंग्स पे, सेटिंग्स जाना है अबाउट एंड फोन में एंड अपडेट पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करेंगे वो आपको ले जाएगा गैलेक्सी स्टोर पे एंड गैलेक्सी स्टोर पे आपको बता देगा एक नया अपडेट यहाँ पर रिलीज किया गया है। तो आप यहाँ पर देखिए इस अपडेट को रिलीज किया गया फाइव जुलाई, मतलब पांच, पांच जुलाई दो हजार चौबीस को इसको रिलीज किया गया। इसका अपडेट वर्जन है four point six point zero two point zero zero और इसका साइज है फिफ्टी फोर एमबी का इस अपडेट को रिलीज किया गया। अब बात करें इस फीचर में क्या एड ऑन किया गया, fixed malfunction manufacture function issues related to side key. तो पहले तो मैं अपडेट कर लेता हूँ। तो फाइनली दोस्तों ये हो चुका है अपडेट। अपडेट करने के बाद आप देखेंगे इस अपडेट में जैसा कि लिखा है कि सिर्फ साइड की का जो इशू था उसको रिजॉल्व कर दिया गया है। साथ में आपको यहाँ पर बता दूं ये ऐप करती क्या है। ये ऐप से आप एक ऑटोमेटिक मतलब एक रूटीन को सेट कर सकते हैं, जो काम वो ऑटोमेटिक कर लेगा। जैसे कि मान लो आपने सेट कर दिया कि जब इस पर्टिकुलर बंदे का कोई मैसेज आए तो ऐसा अलर्ट आए, या मोबाइल में ये सेटिंग चेंज हो जाए, या पर्टिकुलर शाम टाइम के बाद मेरे मोबाइल में ऑटोमेटिक साउंड चेंज हो जाए, साउंड फुल हो जाए या वाइब्रेशन हो जाए, ये सब चीज़ें आप इसमें एड ऑन कर सकते हैं। और मैंने इसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद तो यहाँ से आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक modes and routines. मोड्स के अंदर इसमें बाय डिफॉल्ट इतने सारे मोड्स दिए हुए हैं, sleep, theatre, driving, exercise, relax, work, custom, custom, custom and add mode का ऑप्शन। अब मैं इसको आपको एक सिंपल ही बता दूं, जैसे कि स्लीप मोड उन्होंने बाय डिफॉल्ट सेट कर रखा है। अगर आप इसको ऑन कर देंगे इससे क्या होगा, ये ऑटोमेटिक स्लीप मोड में चला जाएगा, do not, do not disturb automatic on हो जाएगा, आई कंफर्ट शीट ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी, साउंड वॉल्यूम बिल्कुल म्यूट पे चले जाएगा, ग्रे स्केल हो जाएगा, डार्क मोड हो जाएगा। मतलब कि आप नाइट में चले गए हैं, ये उससे रिलेटेड आपको टिप करके बता रहा है, आपको सिंपल इसको ऑन करना रहेगा। इसके अलावा ऐसे ही थिएटर दिया हुआ है, थिएटर में आपको अपने हिसाब से सेट आउट करना रहेगा। ड्राइविंग पे जाएंगे तो ड्राइविंग करते टाइम क्या हो, ऑटोमेटिक ये चीज़ें एक्टिवेट हो जाएं। ऐसे एक्सरसाइज कर रहे हो आप तो क्या क्या एक्टिवेट हो वो आपको बता देगा। इस तरीके से ऐसा ऑप्शन दिया गया। अब जैसे कि मैंने वर्क में सेट कर रखा है कि जब भी मैं वर्क में हूँ उसने ऑटोमेटिक लोकेशन भी ले ली है, जब मैं वर्क में हूँ ऑटोमेटिक उस लोकेशन को चेंज कर लेगा। उसके बाद do not, do not disturb on हो जाएगा, और साथ में और कुछ ऐड ऑन करना हो तो मैं यहाँ से ऐड ऑन कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा और बात करें अब कस्टम की, अगर आप कस्टम में जाएंगे, कस्टम में जैसे कि ऑन हो चुका है, कस्टम में मैंने क्या कर रखा है, when to start this mode, इस पर प्लस करके आप क्या कर सकते हैं कि ये मोड कब चालू हो, तब आप अपने घर पे हो जाएं या टाइम पे हो जाए। लाइक लाइक मैंने डाल दिया कि आठ बज के ऑल डे इस टाइम एवरी डे, ठीक है, एवरी डे इस दिन टाइम सेट कर दिया, ये ऑन हो जाए, इसको डन करा। अब बात करें इसको ऑन होने के बाद होगा क्या। अब इसको ऑन होने के बाद क्या हो, डू नॉट डिस्टर्ब को ऑन हो जाए या रेस्ट्रिक्टेड ऐप हो जाए, ये सब चीज़ें आप यहाँ पर चूज आउट कर सकते हैं कि रेस्ट्रिक्टेड ऐप हो जाए कि ये ऐप चले ही ना, या एक कोई ऑफिस की ऐप आप चाहते हैं कि इस ऑन टाइम के बाद ऑफिस की ऐप ना चले या कोई और दूसरी ऐप आप यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं, और आप डू नॉट डिस्टर्ब भी ऐड ऑन कर सकते हैं। उसके अलावा मोर फंक्शन आप ऐड ऑन कर सकते हैं कि ग्रे स्केल ऑन हो जाए, ऑन हो जाए या ऑफ हो जाए, जैसे मैंने ऑफ सेट कर लिया। डार्क मोड भी ऑफ हो जाए, ये ऑन हो जाए, डार्क मोड ऑफ हो जाए, पावर सेविंग भी ऑफ हो जाए, ठीक है। Open app do action again, अगर कोई ऐप को ऐड ऑन या कोई ऐप को ओपन करेंगे, उस ऐप को ओपन करने के बाद क्या हो वो आप सेट आउट कर सकते हैं। साउंड वॉल्यूम कैसा रहे आपका, सेट आउट कैसा करना है वैसे सेट कर दीजिए। मीडिया वॉल्यूम कैसी रहे वो सेट आउट करना है कर दीजिए। प्ले म्यूजिक हो, रीड रीड मतलब आप पूरी सेटिंग इसमें आप कर देंगे और उसके बाद वो ऑटोमेटिक वो एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे कि एक्टिवेट हो चुका है, जैसे टर्न ऑफ करूंगा सब कुछ यहाँ पर चेंज हो जाएगा। एक तरीके से ये मोड्स होता है जिसमें आप जो जो डालेंगे ऑटोमेटिक वो एक्टिवेट हो जाएगा पर्टिकुलर टाइम या पर्टिकुलर जो भी आप टिकट करके रखेंगे। ये इतना ज़्यादा खास नहीं है, मेन खास है रूटीन्स, जो कि बहुत शानदार रूटीन्स बहुत अच्छे होते हैं। आप यहाँ पर जाएंगे प्लस पे, ये आपको बता देगा ऐड और add what is routine do. Like मैंने ऐड पे क्लिक किया, स्टार्ट मैनुअल पे क्लिक किया, ठीक है, सॉरी, अब मैंने यहाँ पर ऐड पे क्लिक किया, ऐड पे क्लिक करने के बाद मैंने डाल दिया। अब यहाँ पर ऐड करने के बाद आपको इफ कंडीशन में आपको बहुत सारे बहुत सारे आपको फीचर्स मिल जाएंगे। तो आपको जोन सा भी टाइम या जोन सा भी जो चीज़ एक्टिवेट करना हो, लाइक मैंने डाल दिया वाईफाई, ठीक है, ऑन हो। इफ मेरा वाईफाई ऑन हो, ऐड कंडीशन में भी अगर मैं कुछ डालना चाहूँ डाल सकता हूँ, कोई मतलब नहीं, और ऐड में डाल दिया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर हूँ, मेरा वाईफाई ऑन हो तो मेरा ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाए, ठीक है। और अगर मेरा वाईफाई ऑफ हो वो ऑटोमेटिक वो हट जाए। तो ये इस तरीके से मैंने एक टिकट डाल दिया। इसके अलावा भी मैंने बहुत सारे टिकट डाल रखे हैं, जैसे कि स्टार्ट बिगिन, जैसे कि मैंने यहाँ पर डाल रखा है, जैसे ये मैंने डाल रखा है पावर एट नाइट, कि रात को बारह बजे ऑटोमेटिक मेरे मोबाइल का डेटा ऑन हो जाए, मोबाइल का डेटा ऑफ हो जाए, और पावर सेविंग ऑन हो जाए। ये सब मैंने डाल रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसे ही लो बैटरी अनाउंसमेंट, जब भी मेरे मोबाइल की टेन परसेंट बैटरी लो होगी तो ऑटोमेटिक अनाउंस करके बताएगा, वो मैंने डाल रखा है, वो तुरंत बता देगा। उसके बाद मैंने डाल रखा है यहाँ पर ऐप ओपन, जैसे कि मैं ड्राइवर और मैप ओपन करूँगा लोकेशन ऑटोमेटिक ऑन हो जाए। ऐसे ही बटन एक्शन डाल रखा है मैंने कि इफ़ डबल प्रेस, अगर मैं डबल प्रेस करता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर डाल रखा है, इफ़ मैं डबल प्रेस करता हूँ साइड की को, देन अगर मैं उस प्लेस पे हूँ, open an app do an do an app action to camera to selfie, ठीक है, ये मैंने सेट आउट कर दिया है कि जैसे ही मैं डबल कैमरा को डबल इसको क्लिक करूँगा ऑटोमेटिक कैमरा ऐप खुल जाएगा और वो तो ऑटोमेटिक वो कैमरा ऐप खुल जाएगा, इससे मैं फ़ोटो क्लिक कर पाऊँगा। तो ये एक्शन काफ़ी अच्छा है और इसी में कुछ बग्स थे, उन्होंने इस बग को फिक्स आउट कर दिया गया है, आप इजीली इसको कर सकते हैं। आपको करना हो तो यहाँ प्लस में जाना है या इस इफ़ कंडीशन में जाना है, यहाँ पर आपको बटन चूज़ कर लेना है, बटन एक्शन चूज़ कर लेना है। अब यहाँ पर इसको कौन से बटन पे करना है आपको वो शूट करना है, जैसे साइड पे या प्रेस एंड होल्ड, जो भी आपको चूज़ करना है वो चूज़ कर लो। लाइक मैंने वॉल्यूम अप कर लिया, डबल प्रेस एंड then क्या हो जाए उसको ऑन करने के बाद वो चीज़ यहाँ पर आप सेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है, तो एक यही होता है modes and routine, और इसमें बहुत सारे आप यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना, इसका लिंक मैं आई बटन दे दूंगा, जाके आप जरूर देखिएगा। तो थैंक यू सो मच.
दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरे वीडियो में तो मेरे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, साथ में वीडियो को शेयर करके व्हाट्सएप पे ही मेरे चैनल फॉलो कर लेना। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू सो मच।